नमस्कार, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है दैनिक क्विज। पहला प्रश्न आपके समक्ष है, मृत सागर के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है या है? यह पृथ्वी पर सबसे निचला जल निकाय है जिसकी भूमि पर सबसे कम ऊंचाई है। मृत सागर की सीमा वेस्ट बैंक, जॉर्डन और गाजा पट्टी से लगती है। यह विश्व की सबसे बड़ी अति लवणीय झील है। आपके विकल्प हैं केवल एक और दो, केवल दो, केवल दो और तीन कि केवल एक। मृत सागर, जिसे अरबी में अल बहर अल मैयत के नाम से जाना जाता है, वास्तव में एक नमक की झील है जो पूर्व में जॉर्डन और पश्चिम में इजराइल और वेस्ट बैंक से लगती है। यह जॉर्डन रिफ्ट घाटी में स्थित है और इसकी मुख्य सहायक नदी जॉर्डन नदी है। मृत सागर झील की सतह समुद्र तल से लगभग 430 मीटर नीचे है, जो इसके तटों को पृथ्वी पर सबसे कम भूमि आधारित ऊंचाई को बना देती है। यह 304 मीटर गहरी है, जो दुनिया की सबसे गहरी हाइपर सेलाइन झील के रूप में जानी जाती है। इसकी लवणता लगभग 342 ग्राम प्रति किलोग्राम या फिर 34.2% है, जो इसे सर्वाधिक नमकीन के पानी वाले पिंडों में से एक बना देती है। इसकी लवणता इतनी अधिक है कि इसमें पौधे और जानवर भी पनप नहीं सकते। इसी के चलते इसका नाम मृत सागर रखा गया है। आपको यह भी ध्यान रखना है कि पृथ्वी पर सबसे अधिक खारे स्थानों में प्राकृतिक जल निकायों के मामले में सबसे अधिक खारा अंटार्कटिका में डॉन जुआन पॉन्ड यानी तालाब है, जो 40% से अधिक लवणता स्तर को रखता है। इस रूप में आप देख सकते हैं कि पहला जो इसका विकल्प है वह सही है, लेकिन इसका दूसरा और तीसरा विकल्प सही नहीं है और इस रूप में हमारा सही उत्तर हो जाएगा डी, केवल एक। आज के पत्र सूचना कार्यालय में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है, क्योंकि एक उच्च स्तरीय प्रतिनिधि मंडल के द्वारा अल्पकालिक और दीर्घकालिक अवधि के लिए उर्वरक और कच्चे माल को सुरक्षित करने के लिए जॉर्डन के दौरे को किया गया है। दूसरा प्रश्न आपके समक्ष है, राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। परिषद की अध्यक्षता कॉरपोरेट मामलों के मंत्री के द्वारा की जाती है। इसमें केंद्र सरकार द्वारा मनोनीत किए जाने वाले गैर सरकारी सदस्य शामिल होते हैं। स्टार्टअप सलाहकार परिषद के गैर सरकारी सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन गलत है। केवल एक, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन कि केवल एक और दो। राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद के संदर्भ में आपको ये ध्यान रखना है कि 2020 में सरकार ने देश में नवोन्मेष और स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए एक मजबूत पारिस्थितिकी तंत्र के निर्माण के लिए आवश्यक उपायों पर केंद्र को सलाह देने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। इसके अध्यक्ष वाणिज्य और उद्योग मंत्री होते हैं और इसमें गैर आधिकारिक सदस्यों को भी शामिल किया जाता है, जिन्हें केंद्र सरकार के द्वारा नामित किया जाता है। यह गैर सरकारी सदस्य विभिन्न श्रेणियों जैसे कि स्टार्टअप के संस्थापक या फिर कंपनियों को विकसित करने वाले दिग्गज आदि होते हैं और इनका कुल कार्यकाल दो वर्ष का होता है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं कि जो पहला विकल्प है वह गलत है, तीसरा जो विकल्प है वह भी सही नहीं है, केवल दूसरा विकल्प हमारा सही है और चूंकि हमसे गलत विकल्प पूछा गया है इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा केवल एक और तीन यानी सी। आज के पत्र सूचना कार्यालय में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। हाल ही में वाणिज्य और उद्योग मंत्री के द्वारा नई दिल्ली में राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद की चौथी बैठक की अध्यक्षता की गई है, जिससे यह विषय महत्वपूर्ण हो जाता है। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, INS सूरत और INS उदयगिरि हाल ही में चर्चा में रहे। ये हैं भारतीय नौसेना के स्वदेशी विमान वाहक पोत, भारतीय नौसेना के फ्रंट लाइन युद्धपोत, भारत में बन रही डीजल इलेक्ट्रिक अटैक पनडुब्बियां की वायु स्वतंत्र प्रणोदन प्रौद्योगिकी युक्त स्वदेशी रूप से निर्मित पनडुब्बी। हाल ही में रक्षा मंत्री के द्वारा मुंबई के मझगांव डॉक्स लिमिटेड में भारतीय नौसेना के दो फ्रंट लाइन युद्धपोतों INS सूरत और INS उदयगिरि का शुभारंभ किया गया है। INS सूरत प्रोजेक्ट 15 बी डिस्ट्रॉयर्स का चौथा जहाज है, जिसका नाम गुजरात राज्य की वाणिज्यिक राजधानी के नाम पर रखा गया है। वहीं दूसरी तरफ INS उदयगिरि प्रोजेक्ट 17A फ्रिगेट्स का तीसरा जहाज है। आपको ये ध्यान रखना है कि इसका नाम आंध्र प्रदेश राज्य की एक पर्वत श्रृंखला के नाम पर रखा गया है। प्रोजेक्ट 17A भारतीय नौसेना के लिए प्रोजेक्ट 17 यानी शिवालिक श्रेणी के युद्धपोतों का अनुवर्ती है, जिसके तहत विभिन्न जहाजों के नाम को पहाड़ी श्रृंखलाओं के नाम पर रखा गया है, जैसे कि नीलगिरी, हिमगिरी, उदयगिरी आदि। इस रूप में आप ये देख सकते हैं कि INS सूरत और INS उदयगिरि भारतीय नौसेना के फ्रंट लाइन युद्धपोत हैं और हमारा सही उत्तर हो जाएगा बी। आज के द हिंदू में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा या से सही सुमेलित हैं या हैं? सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम और संबंधित देश, नव स्टार जीपीएस अमेरिका, नाविक भारत, ग्लोनास चीन की गैलीलियो जापान। आपके विकल्प हैं केवल एक दो और तीन, केवल दो और तीन, एक दो तीन और चार की।
केवल एक और दो। सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम या पोजीशनिंग सिस्टम के संदर्भ में आपको ये ध्यान रखना है कि पोजीशनिंग सिस्टम किसी व्यक्ति या वस्तु के स्थान को निर्धारित करने का एक तरीका है, जिसमें मुख्य रूप से सटीक स्थान प्राप्त करने के लिए वैश्विक कवरेज या फिर सटीकता की आवश्यकता होती है। इसमें ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम यानी नव स्टार जीपीएस सबसे महत्वपूर्ण है, जो अमेरिका की उपग्रह नेविगेशन प्रणाली है, जिसका उपयोग किसी वस्तु की जमीनी स्थिति को निर्धारित करने के लिए किया जाता है। यह एक ऐसा पोजीशनिंग सिस्टम है जो उपयोगकर्ताओं को पोजीशनिंग के साथ ही नेविगेशन और टाइमिंग जैसी सुविधाओं को प्रदान करता है। इसी प्रकार से कुछ अन्य देशों के द्वारा भी अपने पोजीशनिंग सिस्टमों का विकास किया गया है, जैसे कि नाविक का विकास भारत के द्वारा किया गया है, ग्लोनास का विकास रूस के द्वारा किया गया है और गैलीलियो का विकास यूरोपियन यूनियन के द्वारा किया गया है। इसमें नाविक यानी भारतीय नक्षत्र में नेविगेशन मूल रूप से इसरो द्वारा विकसित किया गया एक सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम है, जिसमें आठ उपग्रह शामिल हैं और ये भारतीय उपमहाद्वीप के क्षेत्र में 1500 किलोमीटर की रेंज में नेविगेशन सेवाओं को प्रदान करने में सक्षमता रखता है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं कि पहला और दूसरा सही सुमेलित है और हमारा सही उत्तर हो जाएगा डी, केवल एक और दो। आज के पत्र सूचना कार्यालय में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। अब हम UPSC के द्वारा 2014 में पूछे गए प्रश्न को देख लेते हैं। लाइकेन जो एक नग्न अनावृत चट्टान पर भी पारिस्थितिकी अनुक्रमण करने में सक्षम है, वास्तव में एक सहजीवी संबंध है। शैवाल और बैक्टीरिया, शैवाल और कवक, बैक्टीरिया और कवक की कवक और काई। लाइकेन के संदर्भ में आपको ये ध्यान रखना है कि लाइकेन कवक और शैवाल के सहजीवी संघ को दर्शाता है। इस संबंध में कवक शैवाल को पानी, खनिज, विटामिन आदि की सुविधा प्रदान करता है और शैवाल प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा कार्बोहाइड्रेट तैयार करते हैं और कवक को भोजन की आपूर्ति करते हैं। उल्लेखनीय है कि लाइकेन काफी उपयोगी होते हैं जो वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, भारी धातुओं के साथ-साथ रेडियोधर्मी कणों को भी इंगित करने में सक्षम है। लाइकेन का प्रयोग खाद्य सामग्री के रूप में भी किया जाता है। इस रूप में हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी, शैवाल और कवक। अब हम बात कर लेते हैं Fact of the Day यानी आज के तथ्य की, जिसमें हम बात करेंगे वायु और सीसा प्रदूषण पर, जो आज के द इंडियन एक्सप्रेस अखबार में प्रकाशित हुआ है। हाल ही में एक अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका द लैंसेट प्लेनेटरी हेल्थ के द्वारा एक रिपोर्ट प्रदूषण और स्वास्थ्य पर प्रकाशित की गई है, जिसके अनुसार 2019 में भारत में 16.7 लाख मौतों के लिए वायु प्रदूषण जिम्मेदार है। रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक स्तर पर अकेले वायु प्रदूषण से लगभग छियासठ दशमलव सात लाख मौतों को देखा गया है। कुल मिलाकर प्रदूषण से 2019 में अनुमानित 90 लाख मौतों को देखा गया है, जिसमें वायु प्रदूषण के साथ ही खतरनाक रासायनिक प्रदूषण और सीसा यानी लेड प्रदूषण का भी महत्वपूर्ण स्थान है। यदि भारत में प्रदूषण से होने वाली मौतों पर बात करें तो भारत में वायु प्रदूषण से संबंधित 16.7 लाख मौतों में लगभग 9.8 लाख मौतें कणिकीय पदार्थ यानी पीएम 2.5 प्रदूषण के कारण हुई हैं, जबकि अन्य 6.1 लाख मौतें घरेलू वायु प्रदूषण के कारण देखी गई हैं। हाल के वर्षों में अत्यधिक गरीबी, जैसे कि घर के भीतर का वायु प्रदूषण और जल प्रदूषण से जुड़े प्रदूषण स्रोतों से होने वाली मौतों की संख्या में भले ही कमी देखी गई हो, लेकिन इसके सापेक्ष भारत में औद्योगिक प्रदूषण और रासायनिक प्रदूषण वृद्धि को देखा गया है, जिससे मौतों की संख्या बढ़ जाती है। रिपोर्ट के अनुसार इंडो गंगा के मैदान में वायु प्रदूषण सबसे गंभीर है, जिसमें नई दिल्ली और कई सबसे प्रदूषित शहरों को शामिल किया जा सकता है। घरों में बायोमास का जलना भारत में वायु प्रदूषण से होने वाली मौतों का सबसे बड़ा कारण है, जिसके बाद कोयले का दहन और फसल जलाने का स्थान देखा जाता है। भारत के द्वारा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना कार्यक्रम सहित घरेलू वायु प्रदूषण के खिलाफ अनेक प्रयासों के बावजूद मौतों की संख्या अधिक देखी गई है। जैसे कि भारत ने राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम विकसित किया है और 2019 में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में वायु गुणवत्ता प्रबंधन के लिए एक आयोग का भी शुभारंभ किया है। हालांकि भारत में वायु प्रदूषण नियंत्रण प्रयासों को चलाने के लिए एक मजबूत केंद्रीकृत प्रशासनिक प्रणाली नहीं है, जिससे समग्र वायु गुणवत्ता में सुधार सीमित और असमान देखा जाता है। विशेषज्ञों के अनुसार प्रदूषण के संबंध में सीसा यानी लेड प्रदूषण भी काफी गंभीर चिंता का विषय है, क्योंकि अनुमानित रूप में हर साल वैश्विक स्तर पर 9 लाख लोग सीसा प्रदूषण के कारण मर जाते हैं। पहले सीसा प्रदूषण का स्रोत लेड वाला पेट्रोल होता था, जिसे अनलेडेड पेट्रोल से बदल दिया गया है। हालांकि वर्तमान में यह सीसा प्रदूषण लेड एसिड बैटरी और ई कचरे आदि से देखा जा सकता है। इसके अलावा मसाले जो सीसा से दूषित होते हैं, मिट्टी के बर्तनों में सीसा लवण, पेंट और अन्य उपभोक्ता उत्पादों में भी सीसा देखा जाता है, जिसका वैश्विक प्रभाव और मुख्य रूप से बच्चों आदि के स्वास्थ्य को गंभीर रूप से प्रभावित करने में इसका दुष्प्रभाव देखा जाता है। अनुमानों के अनुसार विश्व स्तर पर 80 करोड़ से अधिक बच्चे इससे प्रभावित हो रहे हैं, जिनमें अकेले भारत में साढ़े सत्ताईस करोड़ बच्चों को शामिल किया गया है। इस प्रकार भारत में प्रदूषण से जनित समस्याएं और उससे होने वाली मौतें गंभीर चिंता का विषय है, जिसको निवारित किए जाने की आवश्यकता है। BYJU'S Exam Prep IAS के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।